Friends, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? आज फ्रेंड्स हम बनाएंगे एग पराठा। एग पराठा के लिए हम देख लेते हैं कि क्या क्या हमें चाहिए। तो एग पराठे के लिए मैंने 4 एग लिए हैं और ये दो हरी मिर्च ली है मैंने कटी हुई, हरा धनिया लिया है और प्याज लिए मैंने एक मीडियम साइज़ की, टेस्ट अनुसार नमक लिया है और काली मिर्च पाउडर लिया है। तो इन सबको हम ऐड कर देंगे। ये सारे अब हम इसमें ऐड कर देंगे। धनिया भी इसी में ऐड कर देंगे, हम अपनी प्याज भी इसी में ऐड कर देंगे इस तरीके से, और ये नमक डाल देंगे टेस्ट अनुसार, ये काली मिर्च डाल देंगे। अब इसे हम इसकी सहायता से इसे फेंटेंगे अच्छे से इस तरीके से। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने अच्छे से इसको फेंट लिया है एग्स को। अब यहाँ पर हमने लोई ली है, एक मैंने रोटी बना ली है। अब इसको देखिए हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे। इस तरीके से हमने डबल ये फोल्ड कर दिया है। अब इसके ऊपर हल्का सा हम घी लगाएंगे इस तरीके से और इसे अच्छे से ऐसे ग्रीस कर देंगे इस तरीके से, इस तरीके से। ये देखिए, और इसको हम ऐसे कर देंगे। अब इसको हम बेल लेंगे। फ्रेंड्स मैंने बेल करके तवे पर डाल दिया इस तरीके से। अब इसको हम हल्का सा सिकने देंगे, तब तक कि हम अपना एग तैयार कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, क्या कहते हैं, ये एग मैं ना इस गिलास में डालूंगी थोड़ा सा, क्योंकि गिलास से हमें ना डालने में बहुत आसानी रहती है और अच्छे से ये डल भी जाता है। हम अपने इसको पराठे में भरेंगे। तो देखिए अब हम कैसे बनाते हैं इसको। देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये हल्का सा हो गया है। इसी तरीके से हल्का सा ही सेकना है हमें ये। ये देखिए फ्रेंड्स, दोनों तरफ से हमारा हल्का हल्का सा पराठा सिक गया है और हमें इसको इस तरीके से ये खोल लिया एक साइड से। अब इसी में ही हम अपना एग इसके गिलास की हेल्प से इसमें डालेंगे इस तरीके से। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हम ये इसमें डाल देंगे गिलास की हेल्प से और इसको इस तरीके से फैला देंगे इस तरीके से। ये देखिए अच्छे से हम इसमें डाल देंगे इस तरीके से और इसे धीमे धीमे आंच पर अब हम इस तरीके से इसे पकने देंगे फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा हल्का सा सीख चुका है। अभी इसे आसान आराम से इसे हमें इस तरीके से पलट देंगे और इस पर घी लगा देंगे ऊपर से हल्के हल्के हाथ से इस तरीके से, इस तरीके से। और इसकी धीमी आंच पर ही हम इसे सेकेंगे ताकि जो हमने अंदर एग भरा है इसको, तो ये हमारा अंदर से भी एग भी हमारा अच्छे से सिक जाए इस तरीके से आराम से। इधर से भी हमारा इधर से भी सिक गया है, इधर से भी हम ऐसे इसको तेल घी लगा देंगे अच्छे से इस तरीके से और धीमी धीमी आंच पर हम इसको इसी तरीके से सेकेंगे। ये बहुत टेस्टी लगता है फ्रेंड्स, आप बनाइएगा ज़रूर मेरे कहने पर, बहुत टेस्टी लगता है। आप बच्चों को टिफिन में भी दे सकते हैं फ्रेंड्स।
ये देखिए फ्रेंड्स, पराठा हमारा बनकर तैयार हो गया। मैं इसे अंदर से भी आपको कट करके दिखाती हूँ अभी। देखिए फ्रेंड्स, हमारा एग पराठा तैयार है। देखिए मैं आपको कट करके दिखाती हूँ, ये कितना टेस्टी लग रहा है देखने में। ये देखिए फ्रेंड्स, और ये खाने में एकदम मस्त लगता है फ्रेंड्स। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। और ये हमने मटर की चटनी बनाई है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। अगर आपको चाहिए तो आप वहां से देखकर बना सकते हैं। इससे ये बहुत टेस्टी लगती है और ये पराठा भी हमारा बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में फ्रेंड्स। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और मेरे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। बाय फ्रेंड्स, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।